दोस्तों, आज फिर से आप लोग के सामने लेकर के आई हूँ बहुत ही इजी, बहुत ही सिंपल chocolate cake की recipe without egg, without oven और विदाउट किसी Measuring Cup के। बहुत सारे लोगों को टेंशन होती है कि केक बनाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है, तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है दोस्तों। आप आराम से जो है कोई भी केक अपने घर पे बना सकते हो। इसके पहले मैंने केक की अच्छी अच्छी रेसिपीज डाली है, आप चेक कर सकते हैं मेरे चैनल पे। आज भी बहुत इंटरेस्टिंग रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो अगर आप ट्राई करते हो इसको तो मुझे इसका फोटो खींच करके इंस्टाग्राम पे जरूर भेजिएगा। मेरे फेसबुक पेज को भी आप फॉलो कर सकते हैं, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ में बेल का आइकन जरूर दबाएँ ताकि किसी भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो का आप मिस ना कर पाओ। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। Let's get started. तो दोस्तों आज की रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा कोई भी कटोरी, कोई भी इस तरह का बर्तन ले ले और यहाँ पे मैं ले रही हूँ छः टेबल स्पून के आसपास चीनी। मैंने आपको पहले ही बोला बिना Measuring के कप के बना रही हूँ, तो छः चम्मच यहाँ पे मैंने चीनी लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैं छः चम्मच जो है रिफाइंड ऑयल लूंगी। सभी के पास जो है Measuring Cup नहीं होता है तो आप चम्मच के हिसाब से जो अपना मेजरमेंट कर सकते हैं। तो छः चम्मच चीनी, छः चम्मच यहाँ पे तेल लिया मैंने रिफाइंड और उसके बाद यहाँ पे पाँच चम्मच जो है मैं दही लूंगी और फ्रेश दही लेना है आपको। तो इन सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से हमें यहाँ पे मिक्स कर देना है ताकि हमारा जो चीनी है बहुत ही अच्छे से घुल जाए। तो जब तक हमारा चीनी नहीं घुलता तब तक आपको मिक्स करना है। उसके बाद यहाँ पे मैंने ऑल पर्पस फ्लावर यानी कि मैदा लिया हुआ है, लगभग नौ चम्मच के आसपास लिया है, नाइन टेबल स्पून वो ले लेते हैं और इसको भी काफ़ी अच्छे से हमें यहाँ पे क्या करना है, छानना है। और जैसे छन्नी से हम छानते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने दो चम्मच जो है कोकोआ पाउडर लिया है। अगर आपके पास कोकोआ पाउडर नहीं है तो इसकी जगह पे आप जो है कॉफ़ी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने आधा चम्मच बेकिंग सोडा लिया है और इसको बहुत ही अच्छे से यहाँ पे छान लेंगे ताकि इसके अंदर जितने भी लम्स वगैरह हो ना वो सभी निकल जाएंगे और आपका जो है बहुत ही बढ़िया एक बढ़िया वाला जो है परफेक्ट बैटर रेडी हो। तो इन सभी चीज़ों को काफ़ी अच्छे से यहाँ पे मिक्स करेंगे। तो मिक्स करने के लिए यहाँ पे आपको और एक चीज़ की सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी, वो हमारा है दूध। तो दूध भी दोस्तों मैंने यहाँ पे चम्मच से लिया है, तो बारह चम्मच मैं पहले ले रही हूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं मैं चम्मच को बारी बारी से गिनती करके जो है बारह चम्मच मैं यहाँ पे दूध ले रही हूँ पहले में। तो उसको काफ़ी अच्छे से लेकर के और अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और अगर थोड़ा सा और दूध का ज़रूरत पड़ेगा तो वो मैं बाद में ऐड करूँगी। तो पहले इसको हम मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही स्मूथ बैटर रेडी करना है आपको यहाँ पे। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा है। तो यहाँ पे और मैं पाँच चम्मच जो है और दूध ले रही हूँ, इसको भी हमें डाल करके बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आपको अगर आपके पास Measuring Cup नहीं है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप आराम से ये वाला जो है प्रोसेस कर सकते हो। तो बहुत ही बढ़िया स्मूथ बैटर हमारा रेडी हो चुका है। यहाँ पे हमने देखी एक स्टील का बहुत ही बढ़िया फ्लैट जो है इस तरह का टिफिन बॉक्स वगैरह होता है, उस तरह से आपको ले लेना है। कोई भी स्टील का हो या फिर अगर आप एल्युमिनियम वगैरह का यूज़ करते हैं तो उसमें कोशिश करें हमेशा Butter पेपर यूज़ करके ही करें। और यहाँ पे मैंने ऑयल से इसको ग्रीस किया है, यानी एल्युमिनियम के बर्तन को ऑयल से ग्रीस करने के बाद थोड़ा बेटर Butter पेपर लगाने से वो चिपकता नहीं है, इसमें नहीं चिपकेगा, स्टील में नहीं चिपकता है अक्सर।
तो यहाँ पे मैंने ऑयल से ग्रीस करने के बाद सारे बैटर इसमें काफ़ी अच्छे से डाल के और इसको काफ़ी अच्छे से इस तरह से एक दो बार ठोक दे ताकि बहुत ही अच्छे से सेट हो जाए नीचे। और इसको बेक करने के लिए यहाँ पे मैंने कुकर लिया है, कुकर को प्रीहीट किया है मैंने पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे। और उसके बाद यहाँ पे मैंने इसके अंदर स्टैंड रखा है। स्टैंड रखना ज़रूरी है, आप ज़रूर रखिए। अगर स्टैंड नहीं है तो इसकी जगह कोई भी छोटा सा कटोरी वगैरह रख करके भी कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए कि आपका कटोरी ये वाला जो है जो हमने बैटर वाला वो गिरे नहीं, इसलिए इस बात का ध्यान रखिए कि आपको ऐसा स्टैंड नीचे रखना है बहुत ही अच्छे से फ्लैट रहे, अच्छे से रुके। और यहाँ पे आपको ढक्कन बंद करना है दोस्तों, सीटी निकाल करके, सीटी निकाल के आपको लगभग 40 मिनट तक इसको लो फ्लेम पे बेक करना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे बेक करें। तो जब तक हमारा केक बेक हो रहा है दोस्तों, इसी दौरान जो है हम इसका फ्रोस्टिंग रेडी करते हैं, फ्लोर फ्रोस्टिंग बोलते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने तीन चम्मच जो है मैदा लिया है और मैदा को बहुत ही अच्छे से आपको रोस्ट करना है यहाँ पे बिल्कुल लो फ्लेम पे, लगभग कलर चेंज होने तक, हल्का सा जब गोल्डन वाला कलर दिखने लगे आपको तब तक इसको बहुत ही अच्छे से रोस्ट करना है। और उसके बाद यहाँ पे मैं तीन चम्मच इसमें चीनी डालूँगी और एक चम्मच जो है कोकोआ पाउडर डाल करके इसको थोड़ी देर हम इसको मिक्स करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे मैं जो है लगभग 200 के एम एल के आसपास मैं पानी इस्तेमाल करूँगी। और पानी डाल करके आपको यहाँ पे जो कंटिन्यू चलाना है और इसके अंदर थोड़ा बहुत लम्स भी आते हैं तो उसको आपको तोड़ते हुए जो है इसको बहुत ही बढ़िया अच्छी कंसिस्टेंसी, गाढ़ी कंसिस्टेंसी होने तक इसको बनाना पकाना है आपको लो फ्लेम पे। तो कुछ ही देर में देखिएगा इस कंसिस्टेंसी का आएगा तो इसको आपको थोड़ी देर ठंडा करने के लिए रख देना है। और साइड में हमारा जो है 40 मिनट्स के बाद हमारा जो है केक भी बहुत ही अच्छे से बेक हो चुका है। यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए वाओ, बहुत ही बढ़िया से आपको यहाँ पे टूथपिक टूथपिक डाल करके चेक कर लीजिए, अगर टूथपिक बहुत ही क्लीन निकलता है इसका मतलब केक आपका बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है। और अगर क्लीन नहीं निकलता है तो पाँच मिनट तक इसको आप पक, पका सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको निकाल लिया और निकालने के बाद इसको फिर से मुझे कुछ देर तक बहुत ही अच्छे से ठंडा करना है। जैसे ये ठंडा हो जाएगा अच्छे से उसके बाद इसको हम अनमोल्ड करेंगे, नहीं तो क्या होगा बहुत ही अच्छे से आपका केक जो है नहीं निकलेगा। तो ठंडा करने के बाद ही आपको जो है केक को अनमोल्ड करना है। इसके लिए चाकू की मदद से इस तरह से पहले साइड को हटा निकाल ले साइड से, और फिर इसको पलट करके इसके ऊपर एक इस तरह से प्लेट रख करके इसको पलटिएगा तो आपका केक जो बहुत ही अच्छे से निकलेगा। ये देखिए क्या मस्त बढ़िया वाला जो है केक हमारा बेक हुआ है, एकदम सॉफ्ट फुला फुला स्पंजी केक बना है। तो दोस्तों केक बनाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल नहीं है, तो आप चाहें तो इस स्टेज तक भी रुक सकते हैं, यहाँ तक भी केक, ये वाला केक भी आराम से खा सकते हैं। अगर आपको इसमें कुछ भी छेड़खानी नहीं करना है, यानी कि आपको इसके ऊपर फ्रोस्टिंग वगैरह नहीं भी लगाना है, तब भी ये बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों। आप आराम से इसको किसी को भी सर्व कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा गार्निश कर रही हूँ, तो इसके लिए मैं ऊपर का लेयर, एक लेयर काट करके मैंने हटा दिया है और फिर इसको पीछे एक साइड इसको पलट दूंगी, क्योंकि थोड़ा सा मुझे इसको थोड़ा सा बर्थडे वाला जो लुक होता है ना, थोड़ा सा कोई भी फंक्शन वंक्शन में जब किसी के सामने केक प्रेजेंट करेंगे तो उस हिसाब से बना रही हूँ। तो इसके लिए मैंने फ्रोस्टिंग रेडी किया था। तो सबसे पहले फ्रोस्टिंग का एक फ्लोर जो है इस तरह से इसके ऊपर डाल करके और बहुत ही अच्छे से इसके ऊपर एक लेयर चढ़ाएंगे, बहुत ही अच्छे से बहुत ही पतला वाला लेयर चढ़ा देते हैं और चाकू की मदद से इसके ऊपर बहुत ही अच्छे से फैला देते हैं।
और फिर यहाँ पे मैं इसका शेप दे रही हूँ, आज मैं इसको हार्ट शेप बना रही हूँ दोस्तों। तो आप भी थोड़ा सा कुछ अलग तरीके से करना चाहते तो ये वाला जो है टेक्निक अपना सकते हैं अपने घर पे। अगर अगर नहीं सिंपली खाना है तो नॉर्मली खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इतना मेहनत करना नहीं चाहते हैं तो। तो बस इसको थोड़ा सा मैं यहाँ जो फ्रोस्टिंग को पीछे की साइड इस तरह से डाल करके उसको चिपका दूंगी और दोनों साइड जो हमने कट किया है उसको जो है पीछे इस तरह से लगाएंगे तो क्या होगा, ये बहुत ही बढ़िया हार्ट शेप में आपका बन जाएगा। तो अभी इसको फ्रोस्टिंग की मदद से इसको अच्छे से और भी थोड़ा गार्निश करेंगे, इसके ऊपर लेयर लगाएंगे ताकि बहुत ही अच्छे से चिपक भी जाएगा ये और आपका हार्ट शेप जो है बिल्कुल हार्ट जैसा दिखने लगेगा। तो चाकू की मदद से इसके ऊपर इस तरह से मैंने लगा दिया है और साथ के साथ ही हम इसके साइड्स में जो है नीचे वाले साइड में भी बहुत ही अच्छी सी फ्रोस्टिंग लगाएंगे। ये देखिए, है ना, बिल्कुल हार्ट वाला शेप दिखने लगा ना। तो बस यही है, थोड़ा सा अलग और यूनिक टाइप का बन भी गया है, बढ़िया लग रहा है देखने में। तो बस हमारा जो है हमने एक लेयर लगा लिया है फ्रोस्टिंग का, बहुत ही बढ़िया हमारा हार्ट शेप दिख रहा है। इसको और भी अच्छे से गार्निश करने के लिए दोस्तों यहाँ पे मैंने दूध के पैकेट से ही लेकर के और उसके बाद नो, जो है नोज़ल बनाया हुआ है। और ये मैंने केन, अगर आप चाहते हैं कि ये वाला वीडियो आपको अलग से बनाऊं कि डिज़ाइन बनाने के लिए नोज़ल जो है कैसे बनाते हैं, तो उसका एक अलग वीडियो मैं बनाऊंगी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे दूध के पैकेट को लेकर के नोज़ल इसके अंदर डाल दिया है और जब हमने फ्रोस्टिंग रेडी किया था उसी को इसके अंदर डाल दिया है ग्लास में डाल करके। और फिर यहाँ पे हम जो है इसका डिज़ाइन रेडी करेंगे, थोड़ा सा इसको और अच्छे से गार्निश करने के लिए इस तरीके से, ये देखिए। तो यहाँ पे आप जो है कोई सा भी डिज़ाइन बना सकते हैं। ये देखिए थोड़ा सुंदर लग रहा है देखने में और अच्छा भी लगेगा, अट्रैक्टिव लगेगा। थोड़ा सा स्पेशल कोई भी ओकेजन में आप किसी के सामने केक बना करके प्रेजेंट करना चाहते हो तो इस तरीके से बनाइएगा तो और भी अच्छा लगेगा। तो दोनों साइड से हम इसको अच्छे से गार्निश इस तरह से डिज़ाइन बना देंगे। और भी इसको गार्निश करने के लिए दोस्तों मैंने डेयरी मिल्क का जो चॉकलेट होता है उसको बहुत ही अच्छे से छील लिया है चाकू की मदद से, श्रेडेड श्रेडेड चॉकलेट से यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा गार्निश कर दूंगी। तो ये घर में आपको इजीली चॉकलेट वगैरह तो मिल ही जा रहा है, अभी सभी जगह मिल जाएगा। अगर आपके बर्थडे है किसी का, कोई स्पेशल ओकेजन में किसी को आप जो है केक बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से उसको गार्निश करके रिप्रेजेंट करके दीजिएगा तो सामने वाला बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएगा। देखिए कितना सुंदर, कितना खूबसूरत लग रहा है, बिल्कुल होममेड केक है। और दोस्तों यकीन मानिए खाने में बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लजीज, बच्चे इसको बहुत ही खुशी से खाएंगे और जिसके लिए आपने बनाया है वो तो जब बहुत ही ज़्यादा तारीफ करेगा आपको। तो मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा इसको काट करके दिखाती हूँ कि कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है। तो इस तरह से हमने जो है इसको ट्रायंगल शेप में इसको मैंने कट किया है और फिर इस तरह से हम इसको निकालेंगे। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही लजीज, बहुत ही स्पंजी केक हमारा बन करके रेडी है। ये देखिए लुक वाइज देखिए, वाह दोस्तों बहुत ही बढ़िया।
तो उसको देखिए चम्मच से भी मैं यहाँ पे आपको काट करके दिखाती हूँ। बहुत ही बढ़िया, मतलब एक बार में बहुत ही अच्छे से अलग हो गया। इसका मतलब हमारा केक जो है बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्पंजी सॉफ्ट बना है। कुकर में आप जो है आराम से ये वाला केक घर पे बना सकते हैं दोस्तों। जो मैंने बताया आप उसी तरीके से बनाएं। कुकर में हमेशा ढक्कन लगाने के पहले कुकर का ढक्कन निकाल ले, लीड मतलब उसका जो सीटी होता है वो निकाल ले। हमेशा कुकर में नीचे एक स्टैंड लगाएं और अगर आप, अ, स्टी-, अ, स्टील में बनाते हैं तो उसमें नीचे तेल लगा के अच्छे से उसको, अ, ग्रीस करें और अगर एल्युमिनियम के बर्तन में बनाते हैं तो तेल लगाने के बाद थोड़ा सा बटर पेपर रखिए तो आपका केक बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो उम्मीद है आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। अगर अच्छा होगा तो दिल से लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूले और अगर आपने ये रेसिपी बनाया है तो मुझे इंस्टाग्राम पे इसकी फ़ोटो ज़रूर शेयर कीजिए। तो आप सबसे फिर से मिलती हूँ एक नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching.